Hello everyone, welcome back to my channel. शाम का समय ऐसा होता है कि जब सबसे ज़्यादा क्रेविंग होती है और उस समय कुछ अच्छा खाने पीने का मन करता है। वैसे तो इस टाइम लोग इंस्टेंट खाना पसंद करते हैं, लेकिन कभी कदार कुछ डिफरेंट के लिए आपको इस तरीके के स्नैक्स बनाने पड़ते हैं। जो मैं स्नैक्स बनाने वाली हूँ वो बहुत ही जल्दी तैयार हो जाता है बनके। आज की रेसिपी का नाम है masala khari. masala khari बनाने को बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, बहुत झटपट बनके तैयार हो जाती है। उसके लिए हमने एक प्याज ले लिया है, प्याज को छोटे-छोटे टुकड़ों में काट लेंगे। फिर एक मैंने छोटा शिमला मिर्च ले लिया है, उसको भी हम छोटा-छोटा काट लेंगे और चॉपर से चॉप कर लेंगे। शिमला मिर्च और प्याज तो अच्छे से चॉप हो चुके हैं। अब हम दो मीडियम साइज़ के टमाटर लेंगे, उसको भी छोटा-छोटा काट लेंगे। अब इसको भी हम चॉप कर लेंगे। टमाटर भी हमारे चॉप हो चुके हैं। अब कढ़ाई भी हमने गर्म होने के लिए रख दी है। अब एक बड़ा चम्मच रिफाइंड ऑयल डालेंगे और दो चम्मच हम बटर डालेंगे, आधा चम्मच जीरा डालेंगे और जो प्याज और शिमला मिर्च हमने काट के रखे थे उसको भी इस तेल में डालेंगे और अच्छे से भून लेंगे। अब हमने जिंजर, गार्लिक और मिर्ची का पेस्ट बनाया था, उसको भी इसमें डालेंगे और भून लेंगे। अब आधा चम्मच हल्दी लिया है, आधा चम्मच पिसी धनिया पाउडर लिया है, थोड़ा सा गरम मसाला लिया है और एक चम्मच मैंने पाव भाजी मसाला लिया है और एक चम्मच मैंने काश्मीरी लाल मिर्च ली है। इन सभी चीज़ों को डालेंगे और अच्छे से भून लेंगे। फिर हमने जो टमाटर काट के रखे थे वो भी इसमें डालेंगे। अब थोड़ा सा पानी डालेंगे। अब मैंने एक छोटी चम्मच नमक लिया है, नमक आप अपने हिसाब से डाल दीजिएगा। अब ढक्कन लगाएंगे और थोड़ा सा पकने देंगे। अब देखिए टमाटर हमारे गल चुके हैं अच्छे से। अब हमने थोड़ी सी खारी ली है, कम से कम पंद्रह सोलह खारी है। अब खारी को मसाले में अच्छे से मिला देंगे, जिससे कि खारी में ठीक से मसाला ऊपर तक आ जाए। ये देखिए कितना बढ़िया दिख रहा है। अब इसके ऊपर हम थोड़ा सा नींबू का रस डालेंगे, जिससे अच्छी सी खटास आ जाती है। अब इस नींबू के रस को खारी में अच्छे से मिला देंगे। ये देखिए, ये मैंने नींबू का रस मिक्स कर दिया है और अच्छे से मिक्स हो गया है। अब हम ऊपर से थोड़ी सी हरी धनिया डालेंगे। हरी धनिया डालने के बाद भी इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे। ये देखिए कितना बढ़िया नाश्ता बनके तैयार है। अब इसको हम प्लेट में सर्व करते हैं। टी टाइम स्नैक्स हमारा रेडी है। ये दिखने में जितना अच्छा दिख रहा है, खाने में उससे भी ज़्यादा टेस्टी है। प्लीज़ आप अपने घर पे ज़रूर ट्राई करिएगा। आपको वीडियो कैसा लगा ज़रूर बताइएगा और वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। तब तक के लिए बाय बाय।